उत्तर प्रदेश में इस वक्त योगी आदित्यनाथ की सरकार है। लगातार दूसरी बार सत्ता में आने के बाद से ही CM योगी प्रदेश में आम लोगों के पक्ष में फैसला ले रहे हैं। योगी सरकार इस बात को साफ सीधे शब्दों में कह चुकी है कि उसके राज में अपराधियों, माफियाओं, गुंडों को बख्शा नहीं जाएगा। योगी सरकार राज्य में अपराध करने वालों को नहीं बल्कि अपराध में शामिल लोगों के खिलाफ एक्शन ले रही है। यही वजह है कि अब गुंडे भी खुद थाने आकर आत्मसमर्पण कर रहे हैं। CM योगी को बुलडोजर बाबा के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि अब योगी सरकार अपराधियों के ठिकानों को नस्तो नाबूद करके उन्हें झटका दे रही है। बीते कुछ समय में आपको कई मामले देखने को मिले होंगे जब योगी सरकार के आदेश पर अपराधियों के घर, ऑफिस, होटल जैसे ठिकानों को धराशायी किया गया। अब एक बार फिर योगी बाबा का बुलडोजर गरजा है। दरअसल अब बरेली में असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम के नेता तौफीक के खिलाफ योगी सरकार की कार्रवाई हुई है। तौफीक प्रधान के आलीशान होटल को कुछ ही घंटों में विकास प्राधिकरण के बुलडोजर ने नस्तो नाबूद कर दिया। बाईपास स्थित 700 वर्ग मीटर जमीन पर बने इस दो मंजिला आलीशान होटल को लेकर प्राधिकरण के अधिकारियों का कहना है कि इस होटल को अवैध तरीके से बनाया गया है। इसके लिए विकास प्राधिकरण की तरफ से इजाजत नहीं ली गई थी। इसके अलावा अधिकारियों ने यह भी बताया कि ग्रीन बेल्ट को समाप्त करके इस होटल को बनाया गया था, इसी वजह से होटल पर कार्रवाई की गई है। इस मामले को इस मामले को लेकर अफसरों ने बताया कि इस अवैध निर्माण को लेकर कई बार कानूनी नोटिस भी भेजे गए थे। उनमें बरेली विकास प्राधिकरण की ओर से तौफीक को कहा गया था कि वो खूब इसे ढहा ले, लेकिन उन्होंने इसे इग्नोर किया। लेकिन अब प्रशासन की तरफ से इसे गिराया गया है। वहीं अब इस कार्रवाई से बौखलाए प्रधान तौफीक ने धर्म को बीच में लाकर आरोप लगाते हुए कहा कि मुझे मुसलमान होने की सजा दी गई है। बता दें कि देर रात होटल को गिराने का काम शुरू हुआ था दो बुलडोजरों के साथ। प्राधिकरण की टीम मौके पर पहुंची थी। कुछ घंटों की मशक्कत के बाद होटल को गिराने का काम पूरा हो गया। जिस प्रधान तौफीक के प्रतिष्ठान को ढहाया गया वो पूर्व में विधानसभा चुनाव लड़ चुके हैं और लगातार सुर्खियों में रहते हैं। आपका इस खबर पर क्या कहना है, जरूर बताएं। धन्यवाद।